नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। आज मैं आपके लिए 11 July 2022 के डेली Current Affairs के क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आई हूँ। मैंने सभी क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, एक मोटिवेशन कोट से इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू ज़रा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू ज़रा कोशिश तो कर। तो फ्रेंड्स, चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एयर कार्गो फोरम India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स, बात करते हैं यहाँ पर एयर कार्गो फोरम India की। तो फ्रेंड्स, यशपाल शर्मा बने हैं इसके अध्यक्ष। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B. Friend, Yashpal Sharma ने साइरस कटगरा का स्थान लिया है, ये भी ध्यान रखिएगा पॉइंट्स। अब बात कर लेते हैं ACFI की। कार्गो ऑपरेशन की समस्याओं को सुलझाने के लिए सभी संबंधित एजेंसियों के द्वारा गठन किया गया ये एक संगठन है। इस फोरम का उद्देश्य है आयातकों, निर्यातकों सहित कार्गो से जुड़ी सभी एजेंसियों को सुविधाएं प्रदान करना। अब हम पिछली टॉप फाइव राष्ट्रीय नियुक्तियों का रिवीजन करते हैं जो कि इम्पॉर्टेंट है। भारतीय विश्वविद्यालय संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है सुरंजन दास। राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र के नए निदेशक बने हैं डॉक्टर मोहन वानी। भारत के सबसे युवा विधानसभा स्पीकर बने हैं राहुल नार्वेकर। मुख्यमंत्री के नए, महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बने हैं friend Eknath Shinde. Gas authority of India limited के नए अध्यक्ष बने हैं संदीप कुमार गुप्ता। क्वेश्चन नंबर टू, निर्माण श्रमिकों के कौशल को सुधारने के लिए मिशन कुशल कर्मी नामक कार्यक्रम को किसने शुरू किया है? सही आंसर है मनोज सिसोदिया, जो कि हैं दिल्ली के उप मुख्यमंत्री। तो फ्रेंड्स, मनोज सिसोदिया के द्वारा मिशन कुशल कर्मी नामक जो कार्यक्रम है इसे शुरू किया गया है। अब देखिए फ्रेंड, इस कार्यक्रम के तहत क्या किया जाएगा, जो श्रमिक हैं और जो राजमिस्त्री हैं उनको पंद्रह-पंद्रह दिन की ट्रेनिंग दी जाएगी, जिससे वह श्रमिक कुशल एवं स्मार्ट कारीगर बन सकेंगे। श्रमिकों को ट्रेनिंग पूरी होने के बाद सभी को, प्रत्येक श्रमिक को यहाँ पे बयालीस सौ रुपये भी दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, सस्ती स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं के लिए स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पेश करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? सही आंसर है फ्रेंड्स राजस्थान। तो राइट टू हेल्थ बिल पेश करने वाला जो पहला राज्य बनेगा वो है राजस्थान। अब फ्रेंड्स, इस विधेयक के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस विधेयक को पेश करने का उद्देश्य है सरकारी और प्राइवेट स्वास्थ्य देखभाल प्रदाताओं के माध्यम से सभी नागरिकों को कम कीमत में गुणवत्तापूर्वक स्वास्थ्य देखभाल सेवाएं प्रदान करना। कि जो भी नागरिक हैं, जो राजस्थान के सिटीजन हैं, देखिए उनको सरकारी जो भी देखभाल सेवाएं हैं, चाहे वो प्राइवेट सेवाएं हों, वहाँ पे उनको कम कीमत में गुणवत्तापूर्वक यानी अच्छी क्वालिटी की जो सेवाएँ हैं वो प्रदान की जा सके। तो उसी के लिए स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पेश करने वाला पहला राज्य बनेगा राजस्थान। राजस्थान से जुड़े कुछ प्रश्नों का रिवीजन करते हैं। तो देखिए, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी परफॉर्मेंस ग्रेडिंग सूचकांक 2018-19 और 19-20 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? तो राज्य कौन सा है? राजस्थान। राजस्थान के किस जिले से गर्भवती महिलाओं के लिए एक विशेष स्वास्थ्य देखभाल अभियान आंचल को शुरू किया गया? तो यहाँ पे जिले का नाम है करौली। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राजीव गांधी खेल पुरस्कार और राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है? तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है राजस्थान। शहरी क्षेत्रों में रहने वाले परिवारों को प्रतिवर्ष 100 दिनों का रोजगार प्रदान करने के लिए इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना 2022 को किस राज्य सरकार ने शुरू किया? सही आंसर है राजस्थान। बिना रुकावट डिजिटल सेवाएँ प्रदान करने के लिए एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो वो भी कौन सा है फ्रेंड्स? राजस्थान। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको कुछ बताना चाहूँगी। फ्रेंड्स मैंने अपनी वीडियो में रिवीजन पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया है क्योंकि रिवीजन काफ़ी यूज़फुल रहता है आपके हर एग्ज़ाम के लिए। और फ्रेंड्स अगर आप कोई भी टॉपिक पढ़ना चाहते हैं जैसे साइंस का हो, Polity का हो, Geography का हो, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके लिए उस टॉपिक पर वीडियो ज़रूर लाऊंगी। शुरू करते हैं क्वेश्चन फोर। भारतीय उद्योग परिसंघ ने वर्ष 2022-23 के लिए अपने अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया है? सही आंसर है आर दिनेश। तो फ्रेंड्स भारतीय उद्योग परिसंघ के जो 2022-23 के लिए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है आर दिनेश। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना है, संजीव पुरी। इनका नाम क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि ये भारतीय उद्योग परिसंघ के नए उपाध्यक्ष बने हैं। तो अध्यक्ष कौन बने? आर दिनेश। और उपाध्यक्ष कौन बने हैं? Sanjeev Puri. Confederation of Indian industry यानी भारतीय उद्योग परिसंघ की स्थापना हुई अठारह में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम प्राप्त करने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी? सही आंसर है सिमोन बाइल्स। तो फ्रेंड्स सिमोन बाइल्स ये सबसे कम उम्र की महिला बनी है जिन्हें प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम से या कह लीजिए सम्मानित किया गया या इन्हें मिला है अभी। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने ओलंपिक जिम्नास्ट खिलाड़ी सिमोन बाइल्स को प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम पुरस्कार से सम्मानित किया है, जिससे सिमोन बाइल्स यह पुरस्कार प्राप्त करने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन गई हैं।
जो प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम है, ये उन लोगों को पहचानने के लिए दिया जाने वाला एक पुरस्कार है जिन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका की सुरक्षा या राष्ट्रीय हितों, विश्व शांति, सांस्कृतिक या अन्य महत्वपूर्ण सार्वजनिक या निजी प्रयासों में विशेष रूप से सराहनीय योगदान दिया हो, तो उन्हीं को ये जो अवार्ड है वो दिया जाता है। पिछले टॉप फाइव पुरस्कार का रिवीजन करते हैं। तो देखिए, ब्रिटेन की संसद ने किस भारतीय महिला को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? सही आंसर है तनुजा नेसारी। किस भारतीय युवा महिला उद्यमी ने टाइम्स बिजनेस पुरस्कार 2022 जीता है? आंसर है रश्मि साहू। किस भारतीय को प्रतिष्ठित हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर है फ्रेंड्स इंद्रजीत सिंह। किस भारतीय को ब्रिटिश मानद पुरस्कार commander of the order of the British Empire 2022 से सम्मानित किया गया है? अजय पिरामल। विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर है friends Cynthia Rosenberg. Next question पे बढ़ते हैं। जयपुर में आयोजित उत्तर क्षेत्रीय परिषद की तीसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? सही आंसर है अमित शाह, जो कि हमारे गृह मंत्री। तो उनके द्वारा उत्तर क्षेत्रीय परिषद की जो तीसवीं बैठक है इसकी अध्यक्षता की गई है। इस बैठक के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, उत्तर क्षेत्रीय परिषद की तीसवीं बैठक में गृह मंत्री अमित शाह के साथ हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के अलावा अलग-अलग राज्यों के मंत्रियों ने हिस्सा लिया। इस बैठक में राज्यों की आंतरिक सुरक्षा, बॉर्डर सिक्योरिटी, साइबर अपराध, सीमा पार से नशाखोरी सहित कई विषयों पर बैठक में चर्चा की गई। अगला क्वेश्चन है, बैडमिंटन टूर्नामेंट मलेशिया ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर है थाईलैंड की प्लेयर है रेचनॉक इंथानॉन, जिन्होंने मलेशिया ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब जीता। इन्होंने चीन की चीन यूफेई को हराकर महिला एकल का खिताब जीता है। अब इसी टूर्नामेंट में हम अन्य पुरस्कार विजेता की बात करते हैं। तो फ्रेंड देखिए, महिला एकल का खिताब तो हमने पढ़ ही लिया है। अगर बात करते हैं पुरुष युगल की, तो वो जीता है जापान के ताकुआ होकी और युगो कोबायशी। मिश्रित युगल का टाइटल जीता है चीन के जेंग सिबई और हुआंग याकियोंग ने। महिला युगल का जो खिताब है वो जीता है अप्रियानो रहियू और सिटी फादिया सिल्वा रामदंती, जो कि हैं इंडोनेशिया से। जो मलेशिया ओपन टूर्नामेंट हुआ, इसका आयोजन हुआ मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर में।
अगला क्वेश्चन है, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है पारितोष त्रिपाठी। तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, Paritosh Tripathi SBI general insurance के एमडी और सीईओ बने हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लीजिए तो इन्होंने पीसी कांडपाल का स्थान लिया है। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की स्थापना 2009 में हुई। इसका मुख्यालय है मुंबई, महाराष्ट्र में। पिछले टॉप फाइव एमडी सीईओ का रिवीजन करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए, होंडा के जो होंडा कार्स इंडिया है, इसके नए मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं Takuya Shimomura. Colgate Palmolive India limited की नई एमडी सीईओ बनी है प्रभा नरसिम्हन। तकनीकी कंपनी इन्फोसिस के मैनेजिंग डायरेक्टर सीईओ बने सलिल पारिख। भारतीय उद्योग विकास बैंक के एमडी सीईओ बने राकेश शर्मा। और एलआईसी म्यूचुअल फंड के जो नए एमडी सीईओ बने हैं उनका नाम है टी एस रामकृष्णन। अगला क्वेश्चन है, खारची महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया गया है? सही आंसर है त्रिपुरा। तो फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे कौन सा महोत्सव है खारची, जो कि त्रिपुरा राज्य में मनाया गया है। जो खारची महोत्सव है या खर्ची महोत्सव, दोनों तरीके से इसको ध्यान रखिएगा। ये त्रिपुरा का एक हिंदू त्योहार है। इस त्योहार में चौदह हिंदू देवी देवताओं की पूजा अर्चना की जाती है, जिन्हें त्रिपुरी लोगों के कुल देवता माना जाता है। खर्ची का यहाँ पे अर्थ होता है पापों की सफाई। अब फ्रेंड्स त्रिपुरा की बात आती है तो चलिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। त्रिपुरा राज्य की स्थापना कब हुई? 21 जनवरी 1972। त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं मनिक साहा। त्रिपुरा के गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्या। मुख्य न्यायाधीश हैं इंद्रजीत महंती। दो पड़ोसी राज्य हैं असम और मिजोरम। एक है पड़ोसी देश जो कि है बांग्लादेश। त्रिपुरा में लोकसभा सीटें हैं दो, राज्यसभा सीटें हैं एक और विधानसभा की सीटें हैं साठ। त्रिपुरा में हवाई अड्डा है महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट। यहाँ की प्रमुख झीलें हैं रुद्रसागर झील और डुम्बर लेक झील। राजकीय पशु है फेरीस पर्ण वानर। राजकीय पेड़ है अगार। राजकीय पक्षी है फेरी ब्लूबर्ड। कौन सा भारतीय राज्य तीन ओर से बांग्लादेश की सीमाओं से घिरा है? तो वो कौन सा है? त्रिपुरा। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, getting the bread the Gen Z way to success नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये पुस्तक का टाइटल है और ये पुस्तक लिखी है प्रार्थना बत्रा ने। तो सिंपली फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे बुक का नाम और उसके ऑथर का नाम। अब 11 July के और अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों पर बात करती हैं। तो देखिए, बच्चों को अच्छा और पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए प्रधानमंत्री ने अक्षय पात्र फाउंडेशन की नई मिड डे मील रसोई का उद्घाटन कहाँ किया है?
वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। हैचेट इंडिया ने पाँच बार के विश्व शतरंज चैंपियन विश्वनाथन आनंद की आत्मकथा पर, जिसका टाइटल है mind master winning lesson from a champion's life नामक एक पुस्तक जारी करी। इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो ये पुस्तक लिखी है सुजान निनन और विश्वनाथन आनंद। अगला क्वेश्चन है, बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022, हांगझो एशियाई खेल 2022 और पेरिस ओलंपिक खेल 2024 की आधिकारिक प्रायोजक कंपनी कौन सी बनी है? तो सही आंसर है फ्रेंड्स अदानी स्पोर्ट्स लाइन। अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए यूनेस्को के 2003 कन्वेंशन की अंतर सरकारी समिति ने किस देश को चुना है? तो भारत देश को इसके लिए चुना गया है। विश्व अनुसंधान और विकास नीति रखने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो सही आंसर है फ्रेंड्स कर्नाटक। तो फ्रेंड्स अब हम आज वाले प्रश्नों का जो जो हमने किया उसको हम एक क्विक रिवीजन यहाँ पे कर लेते हैं ताकि हमारा और अच्छे से रिवाइज हो सके। एयर कार्गो फोरम इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने? यशपाल शर्मा। निर्माण श्रमिकों के कौशल को सुधारने के लिए मिशन कुशल कर्मी नामक कार्यक्रम को किसने शुरू किया? मनीष सिसोदिया, जो कि हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा। अगला क्वेश्चन है, सस्ती स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं के लिए स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पेश करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो आंसर है राजस्थान। भारतीय उद्योग परिसंघ ने वर्ष 2022-23 के लिए अपने अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया है? आर दिनेश। अमेरिका के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम प्राप्त करने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? सिमोन बाइल्स। जयपुर में आयोजित उत्तर क्षेत्रीय परिषद की तीसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? अमित शाह जी ने करी है, जो कि हैं गृह मंत्री। बैडमिंटन टूर्नामेंट मलेशिया ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो थाईलैंड की प्लेयर हैं रेचनॉक इंथानॉन, जिन्होंने मलेशिया ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब जीता है। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे पारितोष त्रिपाठी। खारची महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया गया है? तो आंसर है त्रिपुरा में। Getting the bread the Gen Z way to success नामक पुस्तक को किसने लिखा है? प्रार्थना बत्रा। बच्चों को अच्छा और पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अक्षय पात्र फाउंडेशन की नई मिड डे मील रसोई का उद्घाटन कहाँ किया है? तो फ्रेंड्स वाराणसी उत्तर प्रदेश में इसका उद्घाटन किया गया। हैचेट इंडिया ने पाँच बार के विश्व शतरंज चैंपियनशिप विश्वनाथ आनंद की आत्मकथा पर एक पुस्तक जारी करी और इस आत्मकथा का नाम है mind master winning lesson from a champion's life. ये पुस्तक लिखी है सुजान निनन और विश्वनाथन आनंद।
बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022, हांगझो एशियाई खेल 2022 और पेरिस ओलंपिक खेल 2024 की आधिकारिक प्रायोजक कंपनी कौन सी बनी? तो सही आंसर है अदानी स्पोर्ट्स लाइन। अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए यूनेस्को के 2003 कन्वेंशन की अंतर सरकारी समिति ने किस देश को चुना है? भारत देश को इसके लिए चुना गया है। विशेष अनुसंधान और विकास नीति रखने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो आपका आंसर रहेगा कर्नाटक। फ्रेंड्स, अब हम आज के डेली स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस करते हैं। आज हम करेंगे भौतिकी विज्ञान पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, एक माइक्रॉन किसके बराबर होता है? तो आपका आंसर होगा 10 से 6 मीटर के बराबर होता है। It means देखिए जो एक माइक्रोन होता है वो टेन टू दी सिक्स जो मीटर है वो इसके बराबर होता है। इसके बाद एक हॉर्स पावर में कितने वॉट होते हैं? लगभग सात सौ छियालीस। ये बहुत एग्जाम में पूछते हैं क्वेश्चन। डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है ओजोन परत की मोटाई नापने में। लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या होती है? तो आपका आंसर रहेगा फर्मी मीटर। पास्कल किसकी इकाई है? तो पास्कल जो है वो दाब की इकाई है। इसके बाद देखिए अगला है, कार्य का मात्रक क्या होता है? तो कार्य का मात्रक होता है जूल और बल का मात्रक होता है न्यूटन। तो मात्रक हो गई, जैसे इकाई हो गई, ये सब क्वेश्चन बहुत पूछते हैं आपके भौतिकी विज्ञान से। अगला है वाट किसका मात्रक है? तो ये है शक्ति का। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र है ऑडियोमीटर। हवा में आर्द्रता मापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग में लाया जाता है? तो इसके लिए हाइग्रोमीटर का जो है उपयोग किया जाता है। अब फ्रेंड्स, हम पिछले माह 11 जून की यानी आज से एक महीने पहले के जो Current Affairs है उनका हम रिवीजन करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने किस भारतीय को एशिया और प्रशांत विभाग के नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? सही आंसर है कृष्ण श्रीनिवासन। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने जानवरों के लिए एनकोवैक्स नामक भारत की पहली कोरोना वैक्सीन लॉन्च की है। इस वैक्सीन को किस संस्थान ने विकसित किया है? तो फ्रेंड, राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र जो कि है हिसार में, तो इस जो केंद्र है इस संस्थान के द्वारा इस वैक्सीन को विकसित किया गया है जो कि किसके लिए है? जानवरों के लिए। अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन 2022 के 110वें संस्करण का आयोजन कहाँ पे हुआ? जेनेवा, स्विट्जरलैंड। संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में भारत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हासिल करने के मामले में किस स्थान पर रहा है?
सही आंसर है भारत रहा है इसमें सातवें स्थान पे। ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? Himachal Pradesh. Photo sharing app Instagram पर 200 मिलियन फॉलोअर्स तक पहुँचने वाले पहले भारतीय और दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने? तो इनका नाम है विराट कोहली। सूफी महोत्सव 2022 कहाँ पर शुरू हुआ है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है जम्मू कश्मीर। भारत ब्रिटेन सांस्कृतिक platform Indo UK together culture season के नए एम्बेसडर कौन बने हैं? तो रही आंसर है फ्रेंड्स ए आर रहमान। बैखो त्योहार 2022 किस राज्य में मनाया गया? सही आंसर है Assam. International Institute of Sports Management ने business of sports the winning formula for success नामक स्पोर्ट्स मार्केटिंग पर भारत की पहली पुस्तक लॉन्च की है। इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक के जो ऑथर हैं उनका नाम है विनीत कार्निक। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सभी इंपॉर्टेंट पिछले महीने के इंपॉर्टेंट Current Affairs. अब कल वाले जो प्रश्न हमने करे, यानी कल का जो Current Affairs किया, उनको यहाँ पर हम रिवाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत के नए उपचुनाव आयुक्त कौन बने हैं? सही आंसर है आर के गुप्ता, जो कि भारत के नए डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर बने हैं। मिसेस यूनिवर्स डिवाइन 2022 का खिताब किसने जीता है? तो फ्रेंड्स सही आंसर है पल्लवी सिंह। नई शिक्षा नीति का रोड मैप तैयार करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2022 का उद्घाटन कहाँ पर किया है? फ्रेंड्स वाराणसी उत्तर प्रदेश में इसका उद्घाटन किया गया और किसके द्वारा किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व किस्वाहिली दिवस 2022 कब मनाया गया? सही आंसर है 7 July को ये दिवस मनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर प्रदर्शित होने वाली दुनिया की पहली महिला कौन बनी? सही आंसर है फ्रेंड्स गीता गोपीनाथ, जो कि हैं भारत से। देखिए महिलाओं में तो ये पहले नंबर पर हैं, लेकिन अगर हम बात करें कौन से नंबर की भारतीय बनी है, तब आपका आंसर होगा ये दूसरी भारतीय बनी है। रोजगार और शहरों की अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2023 में भारत के सबसे बड़े शॉपिंग फेस्टिवल की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? सही आंसर है दिल्ली जो है इसकी मेजबानी करेगा। जी ट्वेंटी संगठन के लिए भारत के नए शेरपा कौन बने हैं? सही आंसर है अमिताभ कांत। नई दिल्ली में आयोजित स्वनिधि महोत्सव 2022 का शुभारंभ किसने किया है?
सही आंसर है हरदीप सिंह पुरी, जो कि केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हैं। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, July 2022 में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे की चुनाव अभियान के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई? तो फ्रेंड्स, ये जापान देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे, इनका नाम ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, लगातार तेरह टी ट्वेंटी मैच जीतने वाले क्रिकेट इतिहास के पहले कप्तान कौन बने हैं? सही आंसर है रोहित शर्मा, जो कि हैं भारत के कप्तान। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में देखिए हमने पढ़ा है टॉप 15 Current Affairs, साथ ही हमें हमने रिवीजन पे पूरा फोकस किया है आप सभी के लिए। जो स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस हैं उनको कवर किया, पिछले माह के Current Affairs का रिवीजन किया है, साथ ही में फ्रेंड्स कल वाले प्रश्नों का रिवीजन भी हमने किया। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप अगर आप इस वीडियो का डिटेल वाला पीडीएफ चाहते हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या आप हमारे Telegram Current Affairs By Ravi से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी जो मंथली eBook है जनवरी से जून तक की, वो लॉन्च हो गई है, उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां जाकर उसे बाई कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.